साथियो नमस्कार मैं महिआस्च चंदर कोशिक अपने यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वाग्यद करता हूँ साथियो आज हम स्टोक मार्केट में लिष्टेड सभी कमपनियों का डाटा बैंक एक एक्सेज quietly सीट में बडाना सीखेंगे स्टोक मार्केट में लिश्टेट सभी कम्पनियों का एक डाटा बैंक बनाएंगे आजम जिसमें एक ही डाटा बैंक में हम उनके करंट मार्केट प्राइस आजाए उनका बाउन वीक आजाए उनका बाउन वीक लो आजाए उनकी EPS आजाए उनका PE रेसो आजाए उनका Price to Book Value कितनी रही साल में वह आजाए उनका Profit कितना रहा वह आजाए उनकी मैट सैल पर कितनी रही मत देखो यह ट्रम से आपको समझ में नहीं भी आती है तो मैं आपको आगे पंडामेंटर एनालिसिस करने में इस डाटा बैंक का कैसे प्रोक करना है इससे कैसे शेर छांटने है वो सबी सिखाऊंगा लेकिन आज मैं आपको मुलबूद बाते सिखकेऊंगे एक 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 सेल सीट मनाएंगे एक बढ़ी सीट में उस सीट में सभी कमपणियों के डाटा एक साथ ले लेंगे जिससे हम सबी कमपनियों का तुलनात्म करके उनमें से बेस्ट शेर चोइस शेर में यदि आप मेरे साथ साथ ही डाटा बैंक बनाना सीख लेंगे तो आपको शेरों की टिप लेने के लिए किसी के पास नहीं जाना पड़ेगा बलकि आप इस योग्या बन जाएंगे कि आप खुद दूसरों को टिप देने लगेंगे तो बने रहे ये वीडियो में मेरे असल में मैं पिछले 10 वर्सों से अपने बलोग winningtheory.mescosic.com पर ऐसा डाटा बैंक एक्सेल में प्रोवाइड कराता हूँ पिछले 10 साल हो गए मैं अपने बलोग पर हर 3-3 मीने में मेरे बलोग का एड़स नोट कर लीजिए winningtheory.mescosic.com मेरा मूल बलोग है उसका ये सब डोमेन है winningtheory.mescosic.com इस पर मैं हर 3 मीने में ऐसा डाटा बैंक प्रोवाइड कराता हूँ तो मेरे follower हमेशा मुझे comment करके पूछते हैं जब भी मैं ऐसा डाटा बैंक देता हूँ तो मेरे followers हमेशा मुझे comment करके पूछते हैं कि sir हम बगएर आपकी मदद लिए बगएर आपके बलोग पर जाए खुद ऐसा डाटा बैंक कैसे बणा सकते हैं तो हर बार उनको ऐसे मना कर देता हूँ कि मैं इनमें pad service का यूज़ करता हूँ तो फिर आपको ऐसा डाटा बैंक बढ़ा कि प्रोवाइड करता हूँ बना सकते हैं, इस comment को जानमे लगते हुई, मैंने आज का वीडियो बनायर मैं आज के वीडियो में आपको खुद ये data bank का आप कैसे बना सकते हो, वो बनाना सिखाने बाड़ा हूँ, बस आप वीडियो को skip करकर के बगाब गागे, मत देखिएगा, और आप मेरे साथ साथ बन बनाना सिखाने वाड़ा हूँ तो मुफ्त में बिल्कूल मेरे जैसा डाटा बैंक बनाने की इस वीदी के बारे में महाराष्ट्र नासिक में मेरे फॉलोर है सिरी उमेश सुनील चोरमारे जी उन्होंने मुझे इमेल करके सरोपर्चम बताया था और सिरी उमेश सुनील चोरमारे जी ने अपना 28 सेकंड का वीडियो भी रिकॉर्ड करके बेजा है तो पहले उनको सुन लेते हैं 28 सेकंड में कि सिरी उमेश सुनील चोरमारे जी का क्या कह और इसमें मुझे सफलता मेली बाकिकी खोजी वी डेटा बैंक के बारे में महेश कोजी जी आपको जान करेंगे उन्हें ने आपको पोचाने में मेरे मदद की महेश कोजी जी सर जी तो हमारे गुरु है इनकी सब वुडियों देखे मैंने सब सीखा है दन्यवाद तो इस फरी डाटा बैंक को बनाने के लिए हम screener.in नामक एक वेबसाइट का परियोग करेंगे तो यहां मैं एक अपना disclosure देता हूँ कि screener.in वेबसाइट से मेरा कोई लिंक नहीं है मैं इस कंपनी की वेबसाइट का कोई परमोशन इस वीडियो के मादिम से नहीं कर रहा हूँ और आपको इसका कोई भी paid plan खरीदने के लिए pro side नहीं कर रहा हूँ जो भी हम यूज करेंगे screener.in की free service का परियोग करके मैं आपको data bank बनाना सिखाऊँगा तो किसी भी तरह का paid plan का बेचने का या इसका कोई affiliation का कोई promotion करने का मेरा कोई विचार नहीं है तो ये बात आप अमेसा जान में रखें च्योंकि data bank आप चाहें तो मेरे blog पे जाके मेरा भी use कर सकते हैं या आप skinner.in website से free में बना सकते हैं तो अब मैं आपको जादा देरने करके skinner.in की website में जाके practical में data bank बनाने के सारे steps आपको सिखा रहा हूँ आईए समझे मेरे साथ साथ अब मेरे जो followers हैं उनमें दो परकार के followers हैं एक जो मेंती followers हैं जो मेरे इस skinner.in पे जाकर के data bank बनाना सीखेंगे और दूसरे follower थोड़े से महा आलसी follower हैं तो उन मेरे प्यारे महा आलसी followers के लिए मैंने मेरे blog winningtheory.mescosic.com पर ये data bank automatic excel file बढ़ा के ही उपलद करा रहा है हर 3-3 मिने में मैं इसकी excel file updated provide कराता हूँ अब कभी 3 मिने से 4 मिने भी हो जाए पांस मिने भी पराणा आप यूज करें तो कोई फरक नहीं पड़ता जो कि इसके जो हम sell का data यूज करते हैं वो yearly यूज करते हैं साल बर की एक बार का sell का data हम इसमें यूज करते हैं मैं तो इसकी sell का data है profit का data भी हम yearly यूज करते हैं कोई भी data हम fundamental analysis के लिए quarterly यूज करते ही नहीं हमारी वीदी में तो इसमें year high year low भी हम साल बर के यूज करते हैं तो लगबग 3 मिने पराणा जो data bank के आपके काम आ सकता है तो आप यदि महा आलसी follower की शेनी में आते हैं तो आप मेरे blog पे जाके मेरा data ready made दर 3-3 मिने अपडेट होता उसको download करके यूज कर सकते हैं और माल सी follower नहीं है मैं ती follower की शेनी में आते हैं तो आप खुद skinner.in पर अपना data bank आराम से जैसा कि मैंने वीडियो मड़ाये वैसे बना सकते हैं पचास से ज्यादा कंपनियों को भी फरी प्लान में एड़ करना मैंने सिखाया है आपको जो उमेश चोरमारे जी की seat है जिसमें पचास से ज्यादा कंपनिया एड़ है और वो फरी प्लान में भी खुलती है उसको अपडेट कर सकते हो आप तो उसका लिंक मैं इस वीडियो की डेस्क की सुन में प्रोवाइड करा रहा हूँ वहाँ से जाके वो मेश चोरमारे जी की जो पब्लिक की seat है उसको भी आप आराम से इस्तेमाल कर सकते हैं इसके लिए हम screener.in नामक वेबसाइट का प्रयोग करेंगे आप अपने ब्राउजर में screener.in नामक वेबसाइट खौल लीजिए और यहाँ जो get free account का option दिया हुआ है देखो आपको किसी तरह की premium या pad service का प्रयोग नहीं करना है आपको free service का प्रयोग करना है get free account का प्रयोग करके आप अपना email डाल करके इसमें email दो बार enter करके और अपना password को भी create करके एक account यहाँ पर create कर सकते है मैंने चुकी पहले से account create किया हुआ इसलिए मैं सीधा मेरे account में login option पर जाकर करके login हो रहा हूँ login हो जाने के बाद में इस प्रकार का interface खुल जाएगा और उपर आप देखिए core watch list लिखा वारा इस core watch list पे किलिक करके यहाँ create new watch list पे किलिक कर सकते है किसी ने पहले से watch list नहीं बना सकते है तो हो सकता है उसके यहाँ create new watch list का option यहाई तो यह create new watch list पे आप किलिक कर दीजिए और watch list का नाम लिख दीजिए data bank जिसका नाम हम data bank लिख देते हैं और data bank लिख करके इस watch list को यहाँ पर save कर देते हैं अब watch list को save कर देते हैं इसमें कौन सी company लेनी आपको आपको import companies के option का प्रयोग करके इसमें आप खूप सारी company एक साथ add कर सकते हो तो देखिए उन company के नाम हम कहां से लेके आएंगे वो मैं आपको अभी सिखाता हूँ इसमें आपको 50-50 company एड़ करनी पड़ेगी जोकि free plan में एक बार में आप 50 से ज़्यादा company एड़ नहीं कर सकते बाद आपको ये 50-50 company की list आगई इसको यहां से आप CSV के रूप में download कर सकते हैं और यहां से CSV के रूप में download करके इसकी Excel फाइल खौल ली Excel फाइल खौल के सीदे आप upload करोगे तो यह समझेगा नहीं आपको इन फादू के column को delete करना पड़ेगा और शुरू के दो column ये symbol और 50-50 भी delete करना पड़ेगा अब खाली 50 company के NST code आगे तो इसको ाइल के रूप में आपको save करके muse कर लिंौ करने के बाद देखिए दू आपके यह做 खौला रहा था इसके अंदर इंपोर्ट कंपणी मांग रहा था ये कि कंपणियों के नाम आप इंपोर्ट कर सकते हो देखिए फ्री प्री प्लान में आप 50 से ज़्यादा कंपणी इंपोर्ट नहीं कर सकते लेकिन मैं आपको उमेश चोरमारी जी का बढ़ाया हुआ जो स्क्रीनर है उन्हों की प्लान में ओपन हो रही है तो इन्हों ने जो ये स्कीनर ओपन डाटा बैंक बेस्कोसिक नाम से बढ़ा रखा है बाद में मैं इसका लिंक भी वीडियो की डेस्क्रिशन ने प्रवाइड करा दूंगा आप चाहें तो इसको भी यूज कर सकते हैं नहीं तो फिर आपको इस तरह से 50-50 कंपनिया एड करनी पड़ेगी तो इंपोर्ट कंपनी में जाईए और यह फाइल चूज कीजिए यासे और फाइल चूज करके आप यह निफ्टी नेम जो कंपनियों के फाइल में ने खौली थी यह फाइल जो निफ्टी नेम बारी बनाई है इसको आप एक्सेल में डाउनलोड करने जाएंगे एक्सपोर्ट करेंगे तो यह फिर कहेगा कि साफ पेड़ फलान ले लो वह इन्वेस्टर जीरो बाड़े के लिए जो है इसको करन्ट प्लान में डाउनलोड करने का कोई ऑप्सन नहीं आता तो इसका भी वीदी है इसकी वीदी यह प्रेश करो तो फरी में भी आप इसको एक्सेल बना सकते हैं फरी प्लान के अंदर भी और अब आप कहेंगे कि साब यह करन्ट मार्केट प्राइस आगया पी रेसो आगया मार्केट कैप आगई लेकिन आपके डाटा बैंक में डिविडेंट है इसमें नहीं आ रहा आपके डाटा बैंक में नेट सेल पर सेर वो इसमें नहीं आ रही तो वह सब आप इडिट कॉलम में जाएंगे जब जब इडिट कॉलम में जाके आपको कुछ नहीं करना यह देखो यह जिन पर राइट लगाव सारी चीज़ें हो जाएगी आपको इस कंपनी की सैल एड़ करनी है इसमें परमोटर ने कितने चीज़ें आपको चाहिए इसमें दीवी है सब चीज़ें इसमें दीवी है फिर मेरा एक मैंने फार्मुला दिया है ना नेट सेल पर सेर इंटरपैजिस वैल्यू इसमें दीवी है इबिटा मार्जीन इसमें दिया हुआ है इसलिए मैंने आपको इस साइट बताइए कि आपको ज्यादा कम जोगी बैलेंस सीट देखने की मैंनत नहीं करनी पड़े मैं क कोई साइट का प्रमोशन नहीं करना हो लेकिन उसके नंदर कर सकते हैं तो इसमें पर ही प्लान में एक साथ जादा नहीं कर सकते आ रहा है कि कुछ चीजह झाली में मेरे इनका यूज quarterly profit growth वगरा यह मैं मेरे fundamental analysis में यूज नहीं करता इन चीजों को dividend yield को यूज नहीं करता इन चीजों को आप इसमें सटा सकते हैं ताकि आपके पास column add करने के लिए free रहे free plan के अंदर यह आप जback column add कर सकें प्रमोटर ने कितने share गिरवी रखे हैं में इसकी चीज की जूर्च परती है मैं इसका use करता हूँ कि परमोटर ने कितने share गिरवी रखे हूए हैं तो हम इसको अंदर add कर सकते हैं तो जिन जिन चीज़ों को हमें free plan के उसार management चीज़ हमें add करनी है ताकि enterprise value में मेरे data bank में add करता हूँ तो उसको add कर सकते हैं तो हमारे free plan की सीमा भी खतम नहीं हो और हम ज़्यादा column भी इसमें add कर सकें और एक देखिए जो ratio आपको इसमें नहीं मिला वो ratio कौन सा है net cell per share उसको आप नया भी create कर सकते हैं net cell per share का जो मेरा ratio है उसका आप नाम दो net cell per share देखो ये मैं सबसे ज़्यादा विस्वास इस रेसो पर करता हूँ आपको पता है कि मेरे share चूज करने में सबसे पहले मैं net cell per share देखता हूँ आगे आपको और बता दूँगा इसके बारे में तो net cell per share के अंदर आप nsps इसका short name देदो net cell per share और unit आपने इसको किसमें रखी नहीं है rupees में रखनी है rupees के अंदर और formula में आप पहला अक्सर टाइप करोगे पहले हमें sales चाहिए तो sales टाइप करते ही देखो नीचे आ गया कि कौन साथ चूज करना आपको तो हम sales चूज करने हैं फिर इसको divide करेंगे sales को किसे divide करेंगे number of share से तो हम number type करेंगे number of share number of equity shares इसे divide करेंगे तो या जाएगा और description में कुछ भी डाल दीजिए जैसे महेश कोसिक मैंने डाल दिया महेश कोसिक net sale per share ये description मैं डाल दिया और इसको preview के रूप में हम इसको show करने चाहते हैं कि कैसे आएगी इस तरह से आएगी release industry की net sale per share क्या है 1331 रुपय है तो इस प्रकार से ये इसका preview भी आपने चेक कर लिया और इसको save ratio में जाकर के इसको इस प्रकार से save कर देंगे तो ये net sale per share का ratio भी आपके अंदर share हो जाएगा ये आपके ratio के रूप में save हो चुका है इसके अंदर अब इसके अंदर go back जाएंगे और go back जाके वो सब्सक्राइब कर रहे थे उनको आगे इडिट करके इस रेशो को भी हम इसमें add कर सकते हैं तो यह जो नया रेशो हमने create किया था यह आपको यह यूजर रेशो में मिलेगा देखो यह most यहां राइट किया हुआ आपको रखना है यहां राइट करना है नए रेशो पर उसके बाद सेयो को सेयो करेंगे तो यहां पर आगी पर मोटर ओडिंग आ गई पर मोटर के प्लैज्ड शेयर आगे कितने गिरवी रखे सेयर थे और प्राइस टू बुक वेल्यू रेशो आ गया पी रेशो आ गया तो इस तरह से आप अपना खुद का डाटा बैंक कपचास-पचास कंपणी का बढ़ा करके चैक से सीट में इसको यहां से स्वलैट करकर करके लें जाकर करके सेयोख फृ प्रीपलान के नुसार प्लान होगा इन्होंने जब बढ़ाया तो इन्होंने एक साथ यह चार-जार कंपनिया एक साथ एड़ कर रखी है कि इसके अंदर इंटरफाइज बैल्व जोड़ना चाहते हैं इसमें इसको सेव कॉलम पे जाके क्लिक करेंगे तो इसके अंदर इसका आपको लिंक प्रोवाइड करा दूंगा इसमें आपको जो चीजिए आप इडिट कॉलम में जाकरके इसी डाटा बैंक के अंदर एड़ क करके अपना खुद का डाटा बैंक बढ़ा सकते हैं फिर इसके अंदर 174339 बीएड है और नहीं तो मैंने आपको अलग-अलग करके बनाना भी सिखा दिया है एक और इपोर्टेंट बाज बता दूँ यह आपको इसमें बाउन वीक आई लो एड करना हो तो एडिट कॉलम में जाएए इडिट कॉलम में जाने के बाद आपको आपकोol बाउन वीक आई लो एक तो इस प्राइस सब्सक्राना एक से लो छ Works करना हो तो पिर New Rabbi इसके अदर स्प्रकार से आप एडि कर सकते हैं आहाघ करते हैं और एक स्थे सखाने लिखर आपने लिखा 52 वीक यूज करता हूं मेरे अपने इसको प्रीट कर लिया शोट नेम जो है h oblique l कि हमने इसका short name दे दिया unit इसकी rupees में दे दी rupees के अंदर और formula क्या देना है आप high price के formula हही लिखेंगे है ही price आ जाएगा high price और oblique लगाके low price लिखेंगे ला लिखेंगे तो low price आ गया और बस ये bound week high low ratio बन गया इसका description description भी कुछ देब कुछ भी देजी इस तरह की bound week high oblique low यह इसकी description हो गई और इसको इस तरह से आप swap review में जाएंगे तो इसका इसमें special character allow नहीं है तो bound week high low इस तरह से देखिए यह खाली oblique मत लगाई नाम के अंदर तो आपका काम पड़ जाएगा show preview में जाएंगे तो यह bound week high low इस प्रकार से अपने उसके अंदर जो आपकी watch list थी उसके अंदर इसको भी add कर सकते हैं यह बात अमेसा जान दखेगा कि फरीवाड़े plan के अंदर column add करने की अपनी limit है फरीवाड़े plan में column add करने की अपनी limit है तो आप इन में इस तरह से add करेंगे तो आपको कॉलम उसके अंदर कुछ पराने column अठाने पड़ेंगे जो कॉलम आप यूज नहीं करते वो अठाएंगे तो यह नए column इसके अंदर add हो पाएंगे यह आपको आगे जाके user ratio के अंदर दिखाई देने लगेगा मैं इसको पूरा पीछे जाके आपको दिखा देता हूं गोबैक में जा जा करके कि जो हम save करें तो मैं user ratio में यह कहां दिखाई देगा आपको मैं दिखा देता हूं इसको मान लिजी आप इसको शुरू से देखेंगे तो आपको यहां दिखेगी तो आपने नई वास्टी बना या वेज़े पचार पचार सेरों की अलग अलग भी बना सकते हैं लिज्ट है उसको भी आप इस प्रकार से सीधा इसके अंदर खो सकते हैं और बाउन भी आई लो का रेशो भी देखो यह यहां लास्ट में आ चुका है जो हमने यूजर वाड़े से एड किया था तो मेरे ख्याल से मैंने आपको इसको प्रयाप मात्राब में आप सिखा दि की पाट साला सीरीज का दस्वाँ वीडियो है देखे मैंने आपको एबी सीडी से लेके पी एचली तक सेर मार्केट बिल्कुल फरी में सिखाने के लिए मेसको सी की पाट साला नाम से एक सीरीज प्राइरम कर रखी है जो आपको पेड कोर्स के अंदर लाख लाख रुपे लेकर सिखाया जाता है वो सब चीज आपको फरी में मैं यूटूब पे सिखा रहा हूं तो इस सीरीज का ये दस्वाँ वीडियो है इसमें मैंने इससे पहले नर्सरी कख्षा का वीडियो डाला हुआ है इसको ऐसी चालू किया है यह आप ने फोलोर है आप सुलू से मेसको उसे की पार्ट साला सीरीज देखे सीखना चाहते हैं सेर मार्केट तो आप नर्सरी का वीडियो देखें पहले इस पूरी कंप्रीट मेसको उसी की पार्ट साला की प्ले लिस्ट का लिंक भी मैंने वीडियो की डैस्किस तुम्ने प्रवेट करा रखा है नर्सरी के बाद ल यह कख्शा 6 fundamental analysis stream का वीडियो में पहले आते हैं तो, तो वीडियो समाप्ट करने से पहले मैं हर बार की तरह आपको कुछ मैतवपूर्ण जानकारिया संचेप में दे दूँ नमबर एक मैतवपूर्ण जानकारिया कि मेरी कोई पैड सर्विस नहीं है मैं कोई सेरक की टिप आपको प्रोवाइड नहीं करवाता किसी भी मेरी सर्विस के लिए मैं आपको पैसे नहीं लेता मेरा कोई कोर्स मैं नहीं बेशता तो कुछ लोग फेस्बुक पर मेरी फोटो लगा के ऐसा भियापन दे सकते हैं कि मैं मैं इसको सिक आपको ऐसे शेर की टिप दूँगा जो आपको कोड़ पती बना देगा या टेलिग्राम चेनल मेरी फोटो लगा के फेक खौल सकते हैं और कुछ लोग मेरी फोटो लगा के वाटसब चेनल फेक खौल लेते हैं कुछ लोग यूट्यूब चेनल मेरी फोटो लगा के फेक खौल लेते हैं तो यदि आपके पास यह की पैचान है, यदि कोई भी वेक्ती आपको कोई कोर्स बेशता है, कोई ओफ-लाइन क्लास बेशता है, कोई शेर की टिप बेशता है, किसी वाटसप गुरूप में जुड़ने के लिए आधी कहता है, तो वो समझ लो, वो मेशकोसिक नहीं है, कोई आपसे पैसे मांगता है, तो वो मैं नहीं हूँ, वो कोई साइबर क्राइम करने वाड़ा है, कोई एकर है, जो आपसे दोका लड़ी करने का प्रयास कर रहा है, तो इस प्रकार का कोई भी आप एडवर्टाइजमेंट देखो, कोई ऐसा फरजी टेलिग्राम चैनल देखो, पे बेसकोसिक.com पे कोई डाटा बैंक अपडेट करता हूँ, तो उसका लिंक शेर करता हूँ, या कोई मैं सब चीजे फरी है, इसमें ब्लोग पे आपको किसी भी चीज का पैसा नहीं लगेगा, तो मेरा अधिकर्त वाटसप चैनल वीडियो की डेस्किसन में जो लिंक दि पुस्ते हैं, तो इस तरह की मैं कोई ओफलाइं क्लासेज नहीं लेता हूँ, मेरे से सीखने का एक मत्र तरीका है, आप फरी में सीखना चाते हैं, तो यूटूब पर मेरी मेसकोसिकी पार्टसला सीरीज के सब भी वीडियो देखें, जिनकी प्ले लिस्ट का लिंक इस लिपकार्ट या परबात प्रकासन की वेब साइट पर जाके खरीज सकते हैं, उनका हिंदी, इंग्लिश, गुजराती और मराथी, चयार बासाओं में अभी तक अनुवाद हो चुका है, तो वो सब मेरी पुस्तकें आप खरीजना चाहें, तो उनका लिंक भी इस वीडियो करता होगी, तो मैं शेर मार्केट से ही पैसा कमा लूँगा, सिर्व आपके जानकारी के लिए मैंने बताया कि कुछ लोग बहुती ज़्यादा उस्सु को कोई कोर्स खरीजने के, तो मेरी पुस्त के ही मेरा एक मातर कोर्स है, जो कि मैंने नहीं च्छापी देखो, पुस्त करें, पुस्त कों के बारे में भी कॉंटेक्ट नहीं करें, तीसरी बात आती है, मैं फॉन पे गाइड इनी करता, उस फॉलोवर कही से मेरा फॉन नमबर जुगाड लेते हैं, तो यदि आपने ऐसा मेरा फॉन नमर कही से जुगाड लिया है, तो करपा करके बीना स्थिधे मुझे फौन करते हैं तो मुझे आपको बुलोग करने के लिए मजबूर वणा पड़ेगा आप इस बारे में पूरा ध्यान रखें कि सीधे मुझे फौन नहीं करें तो आज के वीडियो में इतना ही मेरते अगले कक्षा साथ के टेक्निकल एनालिसिस के वीडियो मे मेरी तरप से बस रांटारी प्रोवाइब कराने का पुरा प्रयास करता हूँ तर से मार्केट में कोई भी ट्रेडिंग या निवेस का सिस्टम 100% परफेक्ट नहीं होता अता इस वीडियो में दिखाईगी जानकारी से आपको शेयर बजार में 100% लाब ही होगा इसकी कोई गारंटी नहीं है आपको इससे नुकसान भी उठाना पड़ सकता है अता इस वीडियो में दिखाईगी जानकारी को सिर्फ एजुकेशनल परफेक्ट के लिए समझा जावे तरह इसमें बताईगी जानकारी को प्योग स्वेव विएक से करें मैं इस वीडियो का निवाता किसी भी नुक्तान के लिए उतरदाई नहीं रहुँगा दन्मेबाद